नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं रीजनिंग के पांच बहुत ही अति महत्वपूर्ण प्रश्न। ऐसे प्रश्न जो किसी भी compitition exam में बार-बार पूछे जाते हैं, सिर्फ उन्हीं प्रश्नों को हम यहाँ पर आपके सामने लेकर आते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक एवं शेयर जरूर करें। और अगर आपने अभी तक हमारे पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में रीजनिंग की playlist की लिंक दी गई है, वहां से आप सारे वीडियो देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का ये सवाल। सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो बहुत ही आईएमपी क्वेश्चन है जो किसी भी एग्जाम में बार-बार पूछा जाता है। क्वेश्चन दिया है, यदि सात सौ बयासी बराबर बीस और छः सौ इकहत्तर बराबर सत्रह तो आठ सौ पचासी बराबर क्या होगा, वो हमें यहाँ पे बताना है। तो ऐसे क्वेश्चनों को सॉल्व करने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना होगा, जैसे यहाँ पे हमारे पास सात सौ बयासी को बीस किस प्रकार लिखा गया होगा वो हमें सबसे पहले यहाँ पे पता करना है। इसी प्रकार छः सौ इकहत्तर को सत्रह किस प्रकार लिखा गया होगा वो हमें पता करना है। तो उसी तरीके से आठ सौ पिचासी को कितना लिखा जाएगा वो हमें यहाँ पे पता चल जाएगा। तो सबसे पहले हम यदि इसको देखें सात सौ बयासी को, तो इसमें अगर हम इन तीनों अंकों का योग कर दें, तीनों अंकों को यदि जोड़ देते हैं तो कितना होता है ये सात और आठ पंद्रह, पंद्रह और दो सत्रह। अब यहाँ तो ये जोड़ने पर सत्रह हुआ है, लेकिन बराबर में तो यहाँ दिया है कितना, बीस दिया है। तो अब बीस करने के लिए हमें सत्रह में कितना और जोड़ना पड़ेगा, तीन और जोड़ना पड़ेगा, तो ये हमारे पास बीस आ जाएगा। फिर हम अगला सॉल्व करके देखते हैं। अब अगली संख्या हमारे पास है छः सौ इकहत्तर। इसमें यदि हम तीनों अंकों को जोड़ते हैं तो सात और छः तेरह, तेरह और एक चौदह, चौदह आया है, लेकिन यहाँ पे दिया है सत्रह। तो अब चौदह में कितना जोड़ने पे सत्रह आता है, तो इसमें भी तीन जोड़ने पर ही सत्रह आता है। तो अब सेम कंडीशन हम इस आठ सौ पिचासी के भी लगाएंगे। सबसे पहले हम क्या करें, आठ सौ पिचासी के तीनों अंकों को जोड़ देते हैं। तो आठ आठ सोलह, सोलह और पाँच हो जाएंगे हमारे पास इक्कीस। अब इक्कीस में भी क्या करें हम, जैसे इनमें तीन तीन जोड़ा था, इक्कीस में भी हम तीन जोड़ देते हैं। तो इक्कीस प्लस तीन कितने हो जाएंगे, चौबीस। तो इसका जो आंसर आएगा हमारा वो आएगा चौबीस। तो चौबीस कौन से ऑप्शन में दिया है हमें, ऑप्शन नंबर बी में दिया है, मतलब इसका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे एकदम राइट हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं हम।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पे दिया है, अक्षरों का कौन सा समूह खाली स्थानों पर क्रमवार रखने से दी गई अक्षर श्रृंखला को पूरा करेगा। तो इनमें से कौन सा वाला समूह जब हम यहाँ पे भरेंगे तो वो इस श्रृंखलाओं को पूरा कर देगा, वो हमें यहाँ पे बताना है। तो देखो सबसे पहले हमें क्या करना है ऐसे क्वेश्चनों को हल करने के लिए, यहाँ पे जैसे पी क्यू है तो अब क्यू के बाद हमें यहाँ पे खाली जगह दी है, तो हम देख लेते हैं कि क्यू के बाद क्या लिखा हुआ है यहाँ पे श्रृंखला में। तो इसमें यहाँ ये लास्ट में क्यू के बाद आर लिखा हुआ है, तो हम ऐसा करते हैं कि यहाँ पे भी इस क्यू के बाद क्या भर देते हैं, आर को भर देते हैं। अब इस आर के बाद हमें देखना है, ये जो डबल आर हो चुका है, डबल आर के बाद हमें यहाँ पे क्या लिखना है, या फिर ऐसा कर सकते हैं हम कि ये जो खाली स्थान है ये क्यू के पहले है, तो हम ऐसा करते हैं कि क्यू के पहले क्या लिखा हुआ है वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ अगर सबसे आगे देखें तो क्यू के पहले हमारे पास पी लिखा हुआ है, तो हम इसमें भी क्यू के पहले क्या लिख देते हैं, पी को लिख लेते हैं। और क्यू के बाद हम क्या लिख चुके हैं, क्यू के बाद हम आर लिख चुके हैं एक बार, तो यहाँ भी क्यू के बाद क्या आएगा हमारे पास, आर ही आएगा। और यहाँ पे क्यू के पहले हमें क्या लिखना है, जिस प्रकार यहाँ हमने क्यू के पहले पी लिखा था, इसमें भी हम क्यू के पहले क्या लिख देंगे, पी को लिख देंगे। तो हमने जो अक्षर भरे हैं वो कौन कौन से भरे हैं, आर, पी, आर और फिर पी। तो आर पी आर पी ये कौन सा ऑप्शन में हमें दिया है, ऑप्शन नंबर बी के अंदर दे रखा है आर पी आर पी, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे राइट हो जाएगा। अब जो अगला तीसरा क्वेश्चन जो दिया है हमारा वो है निम्नलिखित संख्या श्रृंखला में लुप्त संख्या की पहचान करें। तो अब हमारे पास एक श्रृंखला दी है सत्रह आठ बाईस चार अट्ठाईस दस अट्ठावन और फिर क्वेश्चन मार्क, मतलब यहाँ पे हमें क्या संख्या आएगी वो भरना है इस क्वेश्चन मार्क की जगह पे। तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पे देखें तो 18 के बाद इस 17 के बाद क्या लिखा हुआ है, 8 लिखा हुआ है। तो हमको अगर यहाँ पे देखें तो 17 के बाद 8 किस प्रकार लिखा हुआ होगा, ये 1 और 7 को यदि हम जोड़ते हैं तो 8 आ जाता है हमारे पास। 1 और 7 को जोड़ने पे कितना आता है, 8 आता है ये। अब 8 के बाद 22 दिया है, तो 8 के बाद 22 का कोई तरीका नहीं है। हम ऐसा करते हैं कि ये 22 को देखते हैं। अब 22 के बाद ये 4 लिखा हुआ है, तो 22 के बाद 4 भी उसी तरीके से आया होगा, 2 प्लस 2 से, ये दोनों अंकों को जोड़ के 4 आ गया होगा, 2 प्लस 2 4, तो 2 प्लस 2 से 4 आया होगा। अब ऐसे ही हम इस 28 से 10 देख लेते हैं। 28 से 10 मतलब 2 प्लस 8 करने से 10 हो जाता है, तो ये 2 प्लस 8 से 10 आया। मतलब पहली संख्या के दोनों अंकों को जोड़ने पर दूसरी संख्या आई, तीसरी संख्या के दोनों अंकों को जोड़ने पर चौथी संख्या आई, पांचवी संख्या के दोनों अंकों को जोड़ने पर छठी संख्या आई और अब हम सातवीं संख्या के दोनों अंकों को यदि जोड़ दें तो हमारे पास यहाँ पे आठवीं संख्या प्राप्त हो जाएगी। तो अब हम अट्ठावन के लिए क्या, अट्ठावन के बाद क्या आएगा उसके लिए क्या करें, पाँच में आठ जोड़ देते हैं। तो पाँच प्लस आठ कितना हो जाएगा हमारे पास यहाँ पे तेरह। तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क की जगह तेरह आएगा। तो तेरह कौन से ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर डी में दिया है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे हमारा राइट हो जाएगा। अब अगला जो क्वेश्चन है हमारा वो दिया है, दिए गए विकल्पों में से विषम संख्या युग्म चुनिए। विषम संख्या युग्म का मतलब ये है कि इन चार विकल्प में से तीन विकल्प किसी न किसी प्रकार से समान है, लेकिन एक विकल्प भिन्न है, तो उसे हमें यहाँ पे पहचानना है। तो अगर हम यहाँ पे देखें सबसे पहले तो चौहत्तर कौमा सात, सिंतियानु के साथ नौ है, इकतालीस के साथ चार, तिरसठ के साथ छः। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो इस चौहत्तर का जो सात है वही पीछे यहाँ पे लिखा हुआ है, सिंतियानु का ये जो नौ है यही यहाँ पे लिखा हुआ है, इकतालीस का ये जो चार है यही पीछे लिखा हुआ है, और तिरसठ का ये जो छः है यही पीछे यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये तो सब समान हो गए। अब भिन्नता किस प्रकार होगी इनमें, तो उसके लिए हम क्या करें, इन अंकों को घटा के देख लेते हैं। चौहत्तर के जो दोनों अंक है सात और चार, इनको यदि माइनस करके देखें तो कितना आता है, सात में से चार को माइनस किया तो तीन। अब सिंतियानो के जो दोनों अंक है नौ और सात, इनको अगर माइनस करते हैं तो आता है दो। इकतालीस के जो दोनों अंक है चार और एक, इनको माइनस करते हैं तो आता है तीन। और तिरसठ के जो दोनों अंक है छः और तीन, इनको माइनस करते हैं तो आता है तीन। अब यहाँ माइनस करने पे तीन में एक जैसी संख्या आ रही है तीन तीन तीन, लेकिन एक में ये भिन्न संख्या आ रही है दो, तो यही विकल्प हमारा सही हो जाएगा क्योंकि ये विषम संख्या हो गई, मतलब ये बाकी तीन विकल्पों से भिन्न है। तो कौन सा विकल्प हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा, ये ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे राइट हो जाएगा। अब अगला जो क्वेश्चन है पांचवा सवाल, वो आपका आज का सवाल है जो आपको खुद को सॉल्व करना है और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें यहाँ पे बताना है आपको। तो क्वेश्चन दिया है, दी गई वर्ण श्रृंखला में कुछ वर्ण लुप्त है, लुप्त वर्णों के सही क्रम को दिए गए विकल्पों से चुने। तो इन चारों में से कौन सा विकल्प सही है वो आपको यहाँ पे कमेंट करके हमें बताना है। और अगर आपको इसका आंसर जानना है और अच्छे से समझना हो उसके आंसर को, तो आप हमारे रीजनिंग का पार्ट नंबर 32 देख सकते हैं, उसमें प्रश्न नंबर दो में इस क्वेश्चन को पूरा समझा रखा है। तो अब अगले क्वेश्चन के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।